हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो दोस्तों, आज आपके साथ हर दिन काम आने वाली बहुत ही बेहतरीन Kitchentips शेयर करने वाली हूँ। टिप्स वन, दूध से अगर ज़्यादा मलाई निकालना है तो दूध को अच्छे से उबालकर ठंडा होने के लिए रख दे और फिर दूध को फ्रीज में रख दे। ऐसा करने से दूध से ज़्यादा मलाई निकलेगा। तो ये टिप्स बहुत ही अच्छा है। टिप्स नंबर टू है, लाल मिर्च पाउडर को ज़्यादा दिनों तक सुरक्षित रखना है तो उसमें हींग का एक टुकड़ा डाल दे और लाल मिर्च को साफ डब्बे में ही रखे। लाल मिर्च पाउडर लंबे समय तक खराब नहीं होगा और सुरक्षित रहेगा। टिप्स थ्री, शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी नहीं हो इसके लिए आप पका हुआ अमरूद खाएं, जिससे कि शरीर में ब्लड आवश्यक मात्रा में बनी रहे। टिप्स फोर, चॉपिंग बोर्ड का हर रोज़ उपयोग करने से उसमें दाग लग जाता है, तो ऐसे में इस पर नमक, पानी और बेकिंग सोडा का पेस्ट बनाकर डालें। ब्रश से स्क्रब करें और इसे सूखने के लिए रख दें। टिप्स नंबर फाइव, करी पत्ते को ताज़ा रखना है तो उसे पतले कपड़े से लपेटकर फ्रीज में रख दे, करी पत्ता ताज़ा बना रहेगा। टिप्स सिक्स, अगर आपको खांसी हो रही है तो सेब के रस में शहद मिलाकर पिएं, ऐसा करने से खांसी ठीक हो जाएगा। टिप्स सेवन, आम का अचार बनाते समय थोड़ा सा गुड़ डाल दे, इससे अचार ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। टिप्स एट, जब हम सब्जी काटें तो वहाँ पर सब्जी का छिलका रखने के लिए बर्तन या पेपर रख ले। ऐसा करने से हमें स्लेब या फर्श से सब्जियों का छिलका हमें बार-बार उठाना नहीं पड़ेगा और हमारा किचन गंदा नहीं होगा। टिप्स नाइन, आटा को गुनगुना पानी से गूँथे, इससे आटा गूँथने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा और आटा सॉफ्ट गूँथ पाएंगे। टिप्स टेन, मेथी की कड़वाहट दूर करना है तो इसमें थोड़ा सा नमक डालकर थोड़ी देर के लिए रख दे, फिर कुछ देर के बाद मेथी की कड़वाहट मिट जाएगा।
टिप्स 11, नॉन स्टिक बर्तन का उपयोग करने के बाद जब बर्तन गर्म रहता है तो उसे धोने के लिए तुरंत ही पानी नहीं डालें। ऐसे में नॉन स्टिक बर्तन जल्दी खराब हो जाता है। टिप्स 12, अगर आप रोज़ दिन एक केला खाते हैं तो ऐसे में आप चिड़चिड़ापन और गुस्सा जैसी समस्या से आप दूर रहते हैं। टिप्स 13, दांतों को अगर मजबूत बनाना है और दांतों को अच्छे से चमकाना है तो सप्ताह में कम से कम दो से तीन बार पीपल का दातुन जरूर करें। टिप्स 14, घर में अगर छोटे बच्चे हैं तो उनके आंखों में काजल ज़रूर लगाएं, क्योंकि काजल लगाने से आंख साफ रहता है और आंखों की रोशनी तेज़ होती है। टिप्स 15, अगर आपके शरीर की हड्डियों में दर्द रहता है तो आप सप्ताह में दो से तीन बार राजमा से बना हुआ व्यंजन या राजमा की सब्जी बनाकर खाएं, क्योंकि राजमा में कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो शरीर की हड्डियों को मजबूत बनाता है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह सारी टिप्स उपयोगी लगी हो। आप इन छोटी-छोटी टिप्स का उपयोग करके शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं और किचन के काम को आसानी से कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि मेरी सभी वीडियो आपको टाइम पर मिलती रहे। Thank you.